Good afternoon eighth class. आज मैं आपको हिंदी फर्स्ट में चैप्टर 14 निज भाषा उन्नति पढ़ा रही हूँ। इस पाठ के रचयिता हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का जन्म अट्ठारह सौ पचास ईस्वी में काशी के एक संभ्रांत वैश्य परिवार में हुआ था। इनके पिता बाबू गोपाल चंद जी गिरधर दास उपनाम से ब्रजभाषा में कविता करते थे। भारतेंदु ने पाँच वर्ष की अवस्था में ही एक दोहा रचकर अपने पिता से सुकवि होने का आशीर्वाद पाया था। दुर्भाग्य से इनकी स्कूल शिक्षा भली प्रकार न हो सकी। स्वाध्याय से यानी खुद ही अध्ययन से इन्होंने हिंदी, फारसी, उर्दू, अंग्रेजी, संस्कृत आदि भाषाओं का अच्छा ज्ञान प्राप्त कर लिया था। सन अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में काशी में ही इनका निधन हो गया, यानी इनकी मृत्यु हो गई। तो उन्हीं के लिखे हुए कुछ दोहे यहाँ पर हैं जो मैं आपको निज भाषा उन्नति नामक पाठ में पढ़ाने जा रही हूँ। पहला दोहा है, निज भाषा उन्नति अहै सब उन्नति का को मूल, बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिया को सूल। कवि ने कहा है कि निज भाषा यानी अपनी भाषा जो है उसका ज्ञान ही सब उन्नतियों का आधार है, उसी से हम सब उन्नतियों को प्राप्त कर सकते हैं। बिनु निज भाषा ज्ञान के मिटत न हिया को सूल, क्योंकि जब तक हमें अपनी निज भाषा खुद की भाषा का ज्ञान नहीं होगा तब तक हमारे हृदय का सूल यानी हृदय का अंधकार कभी मिट नहीं सकता। हम चाहें कोई भी भाषा पढ़े, लेकिन अपनी भाषा का ज्ञान अगर हमें नहीं है तो हमारे हृदय का अंधकार कभी ख़त्म नहीं होगा। करहु विलंब ना भ्रात अब उठ वहु मिटा वहु सूल, निज भाषा उन्नति करहो प्रथम जो सबको मूल। तो कवि कहता है कि इसलिए अपनी निज भाषा को उन्नत करने के लिए हे भ्राता, हे भाई, कभी भी विलंब मत करो यानी देर मत करो। अब उठो मिटाओ सूल, अब उठकर प्रयास करो और इस अज्ञानता को मिटाने का, आ, मिटाने का प्रयास करो कि ये आपकी अज्ञानता मिटकर आप अपने निज भाषा को, अपनी भाषा को ज्ञान में इसके के ज्ञान का वर्धन करो। निज भाषा उन्नति करो और अपनी निज भाषा का, अपनी भाषा का उन्नति के लिए प्रयास करो और यही आपका सबसे पहला कार्य होना चाहिए। प्रचलित करो जहान में निज भाषा कर जतन, राजकाज दरबार में फैला वहु यह रतन। और अपनी भाषा की उन्नति को आप सारे जहान में प्रचलित करो यानी सारे संसार में फैलाओ। निज भाषा करी जतन और निज भाषा को बढ़ाने का प्रयास करो। राजकाज दरबार में, राज में काज, राजकाज के दरबार में, दरबार में राजकाज में जो भी कार्य आपको करना है अपनी भाषा को फैलाने का पूरा पूरा इस रत्न को फैलाने का पूरा प्रयत्न करना चाहिए। सुत सो तिय सो मीत सो भृत्यन सो दिन रात, जो भाषा मध कीजिए निज मन की बहु बात। फिर कवि ने कहा है कि बेटे से सुत सो यानी बेटे से, तिय से यानी मित्र से, पत्नी से, सो मीत सो यानी मित्र से और भृत्यन सो यानी भाइयों से दिन रात जो भी आप बात करते हो, उस बात उस उन बातों को जो भी कर रहे हो, वो अपनी ही भाषा के मध्य में कीजिए, यानी अपनी भाषा के द्वारा ही कीजिए। और निज मन की जो भी बात है, निज मन यानी अपने मन की भी जो व्यथा, जो बात है, उसको भी आप अपने ही अपनी ही भाषा में फैलाइए अपनी ही भाषा में कीजिए। निज भाषा निज धर्म, निज मन करम व्यवहार, सबक बढ़ावहु बेगी मिली, कहत पुकार पुकार। फिर कवि कहता है कि अपनी भाषा को बढ़ाना ही अपना धर्म समझिए, अपना मान समझिए, अपना कर्म समझिए, अपना व्यवहार समझिए और सभी को मिलकर जो भी कर सकते हो अपनी भाषा को फैलाने के लिए हर किसी से पुकार पुकार कर यही कहो कि अपनी भाषा का प्रचार करें। पढ़ो लिखो को लाख विध भाषा बहुत प्रकार, पै जब ही कछु सोची हो निज भाषा अनुसार। फिर कवि ने कहा है कि आप चाहे लाख विधि से पढ़ लो, कितनी भी भाषाएँ पढ़ लो, विध भाषा बहुत प्रकार, कितनी भी भाषा के प्रकार पढ़ लो, लेकिन जब अपने मन में विचार करते हो तो आप जो मन में विचारोगे वो अपनी ही भाषा में विचार करते हो। जो भी आपको विचार करना है, जो भी आप मन की भाव सोचते हो, वो आपके अपनी ही भाषा में आते हैं, इसलिए आपकी अपनी भाषा ही सबसे बड़ी भाषा है। अंग्रेजी पढ़ के यद्यपि सब गुण होत प्रवीण, पर निज भाषा ज्ञान बिन रहत हीन के हीन। कवि ने आखिर फिर कहा है कि अंग्रेजी पढ़ लेने से यदि आप लोग बहुत ज्ञानी बन सकते हैं, गुण होत प्रवीण, और चाहे कितने भी गुण से आपके अंदर आ जाएँ, लेकिन जब तक अपनी भाषा का ज्ञान आपके अंदर नहीं है तब तक वो ज्ञान अज्ञानता को ही कहा जाएगा, क्योंकि दीनहीन ही आप कहलाओगे, क्योंकि जब आपको अपनी ही भाषा का ज्ञान नहीं है तो आप अंग्रेजी पढ़कर क्या कर लोगे, यानी कुछ नहीं कर पाओगे जब तक कि आप अपने देश की अपनी खुद की भाषा को नहीं जान सक जान सकते, तो अंग्रेजी पढ़ना बेकार है। इसलिए अपनी भाषा का ज्ञान होना बहुत ही ज़रूरी है। आगे है घर की फूट बुरी। इस इस पैराग्राफ में कवि ने घर की कलह के बारे में कहा है कि जब हम घर में कलह करते हैं तो क्या होता है। कलह यानी लड़ाई झगड़ा। जगत में घर की फूट बुरी, घर के फूट है सो बिनसाई सुबनन लंकापुरी। कवि ने कहा है कि संसार में जो सबसे बुरी चीज़ है वो घर का कलह यानी घर के लड़ाई झगड़े हैं। घर के फूट है सो बिनसाई सुबनन लंकापुरी, क्योंकि लंकापुरी यानी लंका का जो राजा रावण था उसका पूरा जो राज्य है सोने की लंका कहलाता था, राक्षसों का राज्य था, उसको किसने ख़त्म किया? घर के कलह ने। घर के कलह से यानी उनका जो भाई ने रावण ने अपने भाई विभीषण को मारकर, लात मारकर जो घर से निकाल दिया था, तो उसको जो ख़त्म करने का जो एक सूत्र मिला था राम जी के पास जाकर वो जब चला गया था, राम जी को लंका पति रावण के मरने का जो भेद था वो रावण के भाई विभीषण ने बताया था। तो किसके कारण हुआ था कि दोनों भाइयों के झगड़े के कारण। इसलिए क्या कहा कवि ने कि लंका जो थी पूरी, उसका विनाश किस कारण हो गया? घर की कलह के कारण हो गया। इसलिए घर में कलह सबसे बुरी होती है। फूटई सो सब कौरव नासे भारत युद्ध भयो। और फूट के कारण ही, लड़का लड़ाई के कारण ही सौ कौरव थे भाई, सौ कौरव भाई थे जो कहलाते थे दुर्योधन के भाई, सब सौ सौ कौरव कहलाते थे, लेकिन उनका भी महाभारत के युद्ध में नाश हो गया। क्यों? क्योंकि पांडवों और कौरवों के बीच में फूट थी, लड़ाई थी, इसलिए उनका भी नाश होगा। जाको घाटो या भारत में अब लो नहीं पूजियो, जिसका घाटा इस भारत को अब तक पूरा नहीं हो पाया है। फूटहूँ सो जय चंद बुलायो जवन भारत धाम, जाको फल अब सोल भोगत सब आरज होई गुलाम। तो फूट के कारण ही जयचंद था एक राजा, उसने यवन को भारत बुलाया था। यवन यानी सिकंदर, सिकंदर को भारत बुलाया था और सिकंदर ने हमारे पूरे भारत को लूट लिया था, पूरे भारत पर कब्जा कर लिया था, जिसका घाटा आज तक हमारा सारे आर्य जो भारत के लोग हैं वो उनके गुलाम होकर चुकाते फिरे हैं। तो फूटा ही सो नव नंद विनाश गयो मगध को राज, गुप्त चंद्रगुप्त को नाशन चाहिए आपू नसे महासाज। और फूट के कारण ही नवनंद ने अपना मगध का राज्य हार दिया। नवनंद जो था वो भी एक चंद्रगुप्त को को नाश करना चाहता था, लेकिन चंद्रगुप्त ने अपनी सेना चाणक्य के साथ मिलकर जो कूटनीतिक चालें खेली, उसके साथ नवनंद का सारा का सारा मगध का नाश हो गया। और चाहता तो नवनंद भी अब चंद्रगुप्त उसका दामाद था, उसे अपना दामाद स्वीकार करके एक साथ रह सकता था, लेकिन वो नहीं माना और दोनों ने एक दूसरे से युद्ध किया और फल स्वरूप क्या हुआ, चंद्रगुप्त ने उनके राज्य मगध को अपना राज्य बना लिया। जो जग में धन मान और बल आपुन राखन होए, तो अपने घर में भूले फूट करो मत कोय। तो फिर कवि ने अंत में क्या कहा है कि यदि संसार में आप लोग अपने धन मान और बल और अपने को संभाल कर रखना चाहते हो तो भूल से भी अपने घर में यानी अपने देश में कभी भी फूट मत पड़ने दो, कभी भी लड़ाई झगड़े मत होने दो। इसी से आपके देश का और आपके घर का भला है। इसलिए घर कलह को कभी भी मत आने दो, कलह का कारण कभी भी मत होने दो। इसी के साथ पाठ समाप्त हुआ। आशा करती हूँ आपके समझ में आ गया होगा।